जब आपके घर में ही संगीत है तो, और अगर वो आपको स्टाइल पसंद आ रही है और आपका इंटरेस्ट है, तो जो बच्चा है वो अमूमन वो तो सीखेगा ही, वो तो ही will pick up जो उसके नुएंसेस हैं, इंटरेस्ट दिखाएगा वो। तो उसको अपने गुरु को ढूंढने के लिए कोई परिश्रम नहीं करना है। जो मुझे लगता है कि एक बहुत अहम बात कलाओं में है वो है गुरु को मिलना और अच्छे गुरु के संसर्ग में आना, है ना। तो ये ज़रूरी नहीं है कि आप सीख रहे हैं, पर आप अच्छे गुरु से सीख रहे हैं। और जब मैं अच्छे कहती हूँ का मेरा मतलब है कि it is something which your heart and soul wants और आप कनेक्ट कर पाते हैं, ये मेरा मतलब है। तो आम, आम, जो आपका ये सवाल था कि उसमें क्या फ़र्क है, मेन चीज़ तो आपके गुरु की खोज वहाँ पे नहीं करनी पड़ती है, and then you are already on it, you know, उस ट्रैक पे आप ऑलरेडी हैं। और अगर ऐसा भी होता है कि कभी-कभी आपके गुरु जो आपके जो घर में जो विद्याएं हैं या जो आ, कलाकार हैं, आप उनसे नहीं कनेक्ट कर पाते हैं, पर ये भी क्लैरिटी हो जाती है कि हम नहीं कर पा रहे हैं और हमें यहाँ जाना है। ये भी क्लैरिटी होना ज़रूरी है ना। देखिए, कहीं पर भी पहुँचने के लिए जब तक आपकी क्लैरिटी नहीं होगी आप ढूंढेंगे कैसे? तो मुझे लगता है कि बहुत शुरुआत से पता चल जाता है कि भाई वो अगर पेंटर है और मुझे उस रास्ते जाना है या नहीं जाना है। अगर ये डा, डांस डांसिंग में हूँ मैं तो मैं उड़ीसी करना है या नहीं करना है, या मुझे भरतनाट्यम में जाना है या मुझे करना ही नहीं है, या मुझे कंटेम्प्रेरी करना है, है ना। मैं अगर हिंदुस्तानी कर रही हूँ तो फिर ग्वालियर मुझे पसंद आ रहा है, या म, मेरा किराने में मेरा जन्म हुआ है, पर मुझे ये गायकी it's not suiting my voice, और मे बी मैं जब गाती हूँ तो मुझे नहीं आता मज़ा। You see, because the first thing what I feel about art is ये it has to please you. आप खुश होने चाहिए, आप जो काम कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं आप, जब वो आपको खुशी देगा तभी आप उसका आनंद ले पाएंगे, तभी वो चीज़ आगे तक चलेगी। और ऑडियंस को अच्छा लगना वो तो एक बहुत बड़ी बात है, और वो तो बहुत बात की बात है। The first thing is you have to be primarily satisfied with what you are producing. You know, ये बड़ा मुश्किल सवाल है, कभी कभी मैं भी ये सोचती हूँ, मुझे मुश्किल होता है, परंतु देखिए हर एक, ये एक ऐसा सवाल है जैसे मान लीजिए आप कहते हैं ये गुलाब है, ये चंपा है, ये चमेली है, ये मोगरा है, आप इसमें से सबकी अपनी अपनी खुशबू है, सबके अपने अपने बहुत उनकी अपनी खूबसूरती उन चीज़ों में है। अब जैसे अगर मुझे एक भजन गाने में जो जो आनंद मिलता है, वो वो आनंद उसी भजन ही गाने में है। वो टप्पा गाने का एक अलग आनंद है, उसका एक अलग विगर है, उसकी एक अलग प्रस्तुति है। टप्पा गायकी का एक अपना अपना मज़ा है, ऑडियंस का वो उसमें दाद देना, हर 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 मुखड़े पे दाद देना, और वो हर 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 आवर्तन में वो जब वो आता है, it's it's a challenge to sing that you know. तो मुझे लगता है कि हर की एक अपनी खुशबू है और एज एन आर्टिस्ट मुझे बड़ा मुश्किल लगता है बिकॉज़ ये सभी शैलियाँ मुझे बहुत प्रिय हैं। मुझे ख़याल गायकी बेहद पसंद है। आ, उसमें ख़याल गायकी में जो ग्वालियर के जो अलग अलग ख़याल हैं अलग अलग तालों में, उन सब के उन सब के मैं आपको ये कहूँ कि एक राग में भी हम जब एक यमन मान लीजिए मैंने बीसवीं बार कहीं और परफॉर्म किया है तो उसमें बीसवीं कॉम्पोजिशन भी आई है, तो उसका अपना मज़ा होता है क्योंकि वो मुखड़ा अलग है, उसकी उसका रंग ढंग अलग है और जाहिर सी बात है उसकी उसके अनुसार जो गायकी होगी वो भी उसका अपना मज़ा आता है। उसी प्रकार से भजन हो गया, उसी प्रकार से टप्पा हो गया, उसी प्रकार से अष्टपदी आजकल मुझे गाने में बहुत आनंद मिलता है। अष्टपदी जो संस्कृत में है, उसमें हम विलंबित भी गाते हैं और उसमें हम द्रुत भी गाते हैं। तराना मुझे बहुत अच्छा लगता है और गज़लें मुझे बहुत पसंद हैं। फिल्मी गाने भी मुझे बहुत पसंद हैं, ठुमरी बहुत पसंद है और बंदिश की ठुमरी का अलग मज़ा है और आ, मुझे पॉप गाने भी पसंद हैं। बहुत अच्छे लोग बहुत अच्छा कर रहे हैं। आ, मैं अपने शिष्यों की बातें करती हूँ। मुझे लगता है कि जिस जिस डिवोशन में उनको सीखना चाहिए, जिस जिस सीरियसनेस में सीखना चाहिए, उसमें मुझे तो बहुत कमी लगती है। और मैं वाकई में इस बात को फ़ील करती हूँ कि जब आप इतना दस साल पंद्रह साल लगा देते हैं किसी बच्चे को तैयार करने में और वो एक लेवल पे पहुंच जाता है, उसके बाद जब वो नहीं करता है ना उसको, तो एज अ गुरु आपको बहुत हर्ट करता है क्योंकि you know that potential कितना है उसमें और आपने कितनी मेहनत की है उस पर।